बारते टीम के पूर्फ तेजगेंदबाज आर्पे सिंग ने 2008 में हुए चैन विबाद पर पूर्फ कप्तान महिंदर सिंग धोनी का साथ देते हुए कहा कि धोनी जो भी है वो अपने इनिस्पक्च विचारों के कारण है इस चैन विबाद में आर्पे सिंग की जगें टीम में हर्फन मौला इर्फान पठन को शामिल किया गया था दरसल आपको बता दे सूत्रों की माने तो 2008 में इंग्लेंड के खिलाब गरिलू स्रेंग खला के लिए धोनी चाते थे कि टीम में आर्पे सिंग का चैन हो लेकिन चैन करता ने पठन को तरजिह दी बारती कप्तान ने तब कहा था कि चैन बैठक की पात बाहर आना अपमान जनक है बारत के लिए 14 टेस्ट, 58 एक दिवे से और 10 T20 खेलने वाले आर्पी सिंग ने कहा कि उन्हें टीम से बाहर होने से कोई शिकायत नहीं 34 साल के स्किलाडी ने बताए कि मुझे नहीं लगता कि मैं टीम से बाहर होने से प्रभावित था हम जिस इंग्लेंड सिंखला की बात कर रहे हैं मैंने इंदौर में क्रिकेट नहीं लिया था जाएर है लोगों को लगता है कि खलाडी को 2 या 3 और मौकी मिले लेकिन हमेश्या ऐसा नहीं होता है कुछों को 5 मौकी मिले, कुछ को 10 मौकी मिलते हैं उन्होंने कहा मेरे साथ कई बार ऐसा हुआ जब भी मैं प्रदर्शन में ग्रावट आई तब मुझे घरेलू मैचों में खेलने के लिए भीजा गया कई बार प्रदर्शन में Grapatt के बाद खिलाडी टीम से टीम में बने रहते हैं और उन्हें अच्छा अभियास का मौका मिलता है जब आप करेलू क्रिकेट में खिलते हैं तो आपको इस इस स्थार का अभियास करने का मौका नहीं मिलता है मैं आपको बता दे आरपी सिंग ने आगे कहा कि दोनी एकने स्पक्ष कप्तान थे और उनकी दोस्ती ने टीम केस विकित की पर बरलेवाज के फैसलों को काफी प्रभाबित नहीं किया उन्होंने कहा हम इस बारे में चर्चा कर रहे थे कि मैंने कहा सुधार कर सकता हूं मैं बहतर होने के लिए क्या कर सकता हूं मैं एमेजोनी को जानता हूं मित्रता एक अलग चीज है लेकिन देश का ने तिर्ट्व करना पूरी तरह से अलग है मुझे लगता था कि उस समय उन् बैदान में बहतर तरीके से उतार सकता है, जोने काहा धोनी आधोनी इसलिए हैं क्योंकि वो अपने फैसलों लेकर ने स्पक्छ थे उनकी बिज़ार और फैसले पक्छ पात रही थे, मैंने जितना खेलना चाहिए था उतना नहीं खेल सकता क्योंकि शायद मेरी रफचार कम हो झाल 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 झाल